नमस्कार फ्रेंड्स, आज मैं बहुत ही प्यारी सी सब्ज़ी लेके आई हूँ। बिना सब्ज़ी का आप सब्ज़ी बनाइए, कोई भी सब्ज़ी घर में नहीं हो तो आप इस दही फ्राई को बनाइए, बहुत टेस्टी लगता है, यमी लगता है। आप इसे सब्ज़ी भी बोल सकते हैं और एक गाढ़ा ग्रेवी भी बोल सकते हैं। आप चावल के साथ भी खा सकते हैं और पराठे रोटी के साथ भी खा सकते हैं और बहुत इजी तरीके से भी बन जाता है। आप इसमें तेल ज़्यादा या कम से भी काम चला सकते हैं। तो सबसे पहले हम दही ले लेते हैं, जो तीन बड़े चम्मच हम ले रहे हैं। तो एक इस तरह के कप में लेते हैं ताकि इसे फेंटने में आसानी हो। तो थोड़ा सा कम बना रहे हैं, इसलिए इस तरह के कप में लिए हैं। तो इस तरह से इसे फेंट लेते हैं, अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। और गाढ़ा सा दही ही चाहिए हमें, पतला दही इसमें नहीं चाहिए। देखिए इस तरह का हमने इसे फेंट के तैयार कर लिया। बस केवल दही से ही हमारा ये रेसिपी बनके तैयार हो जाएगा। उसके बाद कढ़ाई चढ़ाते हैं और हमने टू टीस्पून के करीब तेल डाला है। उसमें हाफ़ टी स्पून जीरा, हाफ़ टी स्पून राई, दो लाल मिर्ची, थोड़ा सा हम हरी मिर्ची भी चॉप करके डाल रहे हैं। मिर्ची आप अपने हिसाब से डालिए, अपने स्वाद के हिसाब से। हाफ़ टी स्पून हम अदरक कूटा हुआ डाल रहे हैं और हाफ़ टी स्पून ही हम लहसुन कूटा हुआ डालेंगे। आप चॉप करके भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा करी पत्ता, अगर करी पत्ता है तो आप इसे ऐड कीजिए, वरना कोई बात नहीं, बिना इसके भी आप इसे बना सकते हैं। अब इसे थोड़ा सा हम पारदर्शी होने तक भून लेंगे। उसके बाद प्याज डाल देंगे। प्याज हमने हाफ डाला है। अब इसे भी पारदर्शी होने तक भूनेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है हमें। पारदर्शी हो जाए इतना हम इसे भून के तैयार करेंगे। सब्जी से अलग कुछ खाना हो तो इस तरह की रेसिपी बहुत टेस्टी लगती है कभी-कभी। अब सबसे पहले हम इसमें कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर रहे हैं। आप अपने हिसाब से कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालिए या तो फिर आप सिंपल मिर्ची पाउडर डालिए। और दो टीस्पून हम इसमें धनिया पाउडर और वन टीस्पून हम इसमें गरम मसाला पाउडर डाल दिए हैं। हल्का सा इसे भूनेंगे, फ्लेम को हमने लो कर रखा है। बस इसे मिक्स कर देते हैं एक बार। उसके बाद जो दही हमने फेंट के रखा है उसे ऐड कर देंगे। उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। उसी कप को धो के हम पानी डाल देंगे। थोड़ा सा ये पतला करेंगे क्योंकि अभी हमें पकाना भी है दही तड़के को। तो अब इसे मिक्स करेंगे और लगातार चलाएंगे। बीच में एक सेकंड के लिए भी नहीं छोड़ेंगे, नहीं तो हमारा दही फट जाएगा और ये हमारा तड़का ख़राब हो जाएगा। तो हम इसे इस तरह से चलाते हुए पकाएंगे और अच्छा सा उबाल आने देंगे। तो देखिए ये इस तरह का तैयार हो रहा है। मसाला परफेक्ट है और बढ़िया है, बहुत टेस्टी बनता है। स्वाद के हिसाब से आप इसमें अपना नमक ऐड कीजिए। आप चाहें तो बिल्कुल हल्का सा शक्कर पाउडर भी ऐड कर सकते हैं।
अब ये देखिए उबाल आ गया है, तो हमें उबाल आने तक ही वेट करना था। अब इसे हम दो मिनट ढक के पकाएंगे। फ्लेम को लो कर देंगे। देखिए लो फ्लेम पे हम इसे पका रहे हैं और बिल्कुल देखिए गाढ़ा हो गया है हमारा ये दही तड़का। इसमें थोड़ा सा हम धनिया पत्ता ऐड कर रहे हैं, मिक्स करते हैं और देखिए बिल्कुल गाढ़ा सा हमारा ये दही तड़का तैयार हो गया है, जो रोटी, चावल, पराठे, पूड़ी के साथ आप इसे एंजॉय कर सकते हैं और ये बहुत ही टेस्टी और यमी बन के तैयार होता है। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करें और आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को अपना सपोर्ट दे, प्यार दे, सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। तो देखिए कितना बढ़िया सा हमारा ये दही तड़का तैयार हो रहा है। अब इसे सर्व कर देते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।